असलाम लेकुम साथियो क्या हाने आप सबके आज मैं आपको साबत मसूर दाल बनाने का एक एजी असान तरीका बताती हूँ इसके लिए जो चीजें हमें चाहिएं उसमें मैंने एक चोटी प्याज ली है अद्रक है लसन, टुमाटर पिसा, हवास, सुका, धनिया साबत, जीरा, लॉंग मिर्च, हल्दी नमक, ओयल और साबत, मसूर जो मैंने एक घंटा के लिए बिखो के रखती है अब इनको मैं पकाने के त्यारी करती हूँ अब इसका हम डालेंगे कोकर में गयास वां कर लेंगे कुपकर में रख दिया है आप इसमें यह डाल डाल जोगे और यह सारे मसादे डाल देंगे इसमें दो कप पानी जो मैंने बाइल किया इसमें डाल देंगे कुपकर को बांग कर देंगे और दासे पंदरा मिनट तक सीटी आने पे इसको पकाएंगे उपने दर हम अपना तड़का थियार कर लेते हैं इसके लिए हमें चाहिए यह मसाद चीजें जो मैंने आपको दिखाई हैं अब हम करते हैं अपना तड़का थियार अब मैंने एक फ्राइपेंट चुले पर रख लिया है इसमें डालें भी ओई इसको गरम होने देंगे तेल गरम हो गया अब इसमें डालेंगे प्यास कि गए हैंक थुलाइजान मैं रखाए है शुलाइज आफाए 헤 आपस्में डालोगें गायं दस्वान तो प्रफबस बूर नेगे ज़ह बड़ा सापूनेगे नवजे परफ़ाइब बद्राम करें के इसमें आपस्में नापस्में पुटतुतुत्यक्ड़ थापस्में अधरक को थोड़ा सब होने कि बादा भिश्मेन अपमाशी है मिलादंगी साथ में साबुत मसाला यह माला तड़का तियार हो गया दाल पाहिए पन्दा से 20 मिनट और को देखते हैं जी पिलको यह आरो बें, अबस्में में यतर्का शानी जा दोगी सुका धनिया डाल देंगे, अब दाल काम डिश में निकाल लेंगे अब दाल काम डिश में निकाल लेंगे कि दाल बन के त्यार है, अब आश्र को में दोंगे, खा के बताएगा कि कैसी बनी आश्र को डाल चावल बहुत पसंद है आश्र अपता है, कैसे बने हैं? यम्यम्यम्य वीडियो को लाइप करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें अल्ला हाफिज